राधे राधे मित्रों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। यहाँ पर भक्ति से भरी एक नई कहानी मैं आप सभी के लिए लेकर उपस्थित हूँ। शिव पार्वती विवाह। जब सती ने खुद को योगाग्नि में भस्म कर लेने का समाचार शिवजी के पास पहुँचा, तब शिवजी ने वीरभद्र को भेजा। उन्होंने वहाँ जाकर यज्ञ विध्वंस कर डाला और सब देवताओं को यथोचित फल दिया। सती ने मरते समय शिव से यह वर मांगा कि वह हर जन्म में आप ही मेरे पति रूप में मुझे मिले। इसी कारण उन्होंने हिमाचल के घर जाकर पार्वती के रूप में जन्म लिया। जब से पार्वती हिमाचल के घर में जन्म लिया, तब से उनके घर में सुख और संपत्तियां छा गई। पार्वती जी के आने से पर्वत शोभामान हो गया। जब नारद जी ने यह समाचार सुना तो वे हिमाचल पहुँचे। वहां पहुंचकर वे हिमाचल से मिले और हंसकर बोले, तुम्हारी कन्या गुणों की खान है। यह स्वभाव से ही सुंदर, सुशील और शांत है। यह कन्या सुलक्षणों से संपन्न है। यह अपने पति को प्यारी होगी। अब इसमें दो चार अवगुण है, वे भी सुन लो। गुणहीन, मानहीन, माता पिता विहीन, उदासीन, लापरवाह, इसका पति नंगा, योगी, जटाधारी और सांपों को गले में धारण करने वाला होगा। यह बात सुनकर पार्वती के माता पिता चिंतित हो गए। उन्होंने देवऋषि से इसका उपाय पूछा। तब नारद जी बोले, जो दोष मैंने बताए मेरे अनुमान से वे सभी शिव में हैं। अगर शिवजी के साथ विवाह हो जाए तो ये दोष गुण के समान ही हो जाएंगे। यदि तुम्हारी कन्या तप करे तो शिवजी ही इसकी किस्मत बदल सकते हैं। तब यह सुनकर पार्वती जी की माँ विचलित हो गई। उन्होंने पार्वती के पिता से कहा, आप अनुकूल घर में ही अपनी पुत्री का विवाह कीजिएगा, क्योंकि पार्वती मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिय है। पार्वती को देखकर मैना का गला भर आया। पार्वती ने अपनी माँ से कहा, माँ, मुझे एक ब्राह्मण ने सपने में कहा है कि जो नारद जी ने कहा है तू उसे सत्य समझकर जाकर तप कर। यह तप तेरे लिए दुखों का नाश करने वाला है। इसके लिए माता पिता को बड़ी खुशी से समझाकर पार्वती तप करने गई। पार्वती ने शिव को पति रूप में पाने के लिए तपस्या आरंभ की, लेकिन शिव को सांसारिक बंधनों में कदापि रुचि नहीं थी। इसलिए पार्वती जी ने अत्यंत कठोर तपस्या की ताकि शिव प्रसन्न होकर उनसे विवाह कर लें। जब सती सप्तऋषि सती की परीक्षा लेने गए, सप्तऋषियों ने पार्वती से जाकर पूछा, तुम किसके लिए इतना कठिन तप कर रही हो?
तब पार्वती ने सुचकाते हुए कहा, आप लोग मेरी मूर्खता को सुनकर हंसेंगे। मैं शिव को अपना पति बनाना चाहती हूँ। पार्वती की बात सुनकर सभी ऋषि हंसने लगे और बोले कि तुमने उस नारद का उपदेश सुनकर शिव को अपना पति माना है, जो सब कुछ चौपट कर देता है। उसकी बातों पर विश्वास करके तुम ऐसा पति चाहती हो जो स्वभाव से ही उदासीन, गुणहीन, निर्लज, बुरे वेश वाला, बिना घर वाला, नंगा और शरीर पर नागों को धारण करने वाला है। ऐसे वर के मिलने से कहो तुम्हें क्या सुख मिलेगा? अब हमारा कहा मानो, हमने तुम्हारे लिए एक बहुत अच्छा वर चुना है। हमने तुम्हारे लिए जो वर चुना है वह लक्ष्मी का स्वामी और वैकुंठपुरी का रहने वाला है। तब पार्वती उनकी बात सुनकर बोली, कहा कि मेरा हठ भी पर्वत के समान ही मजबूत है। मैं अपना यह जन्म शिव के लिए ही हार चुकी हूँ। मेरी तो करोड़ों जन्म तक की यही जिद रहेगी। पार्वती की यह बात सुनकर सभी ऋषि बोले, आप माया हैं और शिव भगवान हैं, आप दोनों समस्त जगत के माता पिता हैं। यह कहकर सप्तऋषि पार्वती को प्रणाम करके वहां से चले गए। पार्वती की दृढ़ निष्ठा ने जीत लिया शिवजी का मन। वर्षों तपस्या करने के बाद एक दिन पार्वती जी के पास एक ब्रह्मचारी आया। वह ब्रह्मचारी तपस्विनी पार्वती का अर्घ्य स्वीकार करने से पूर्व बोल उठा, तुम्हारे जैसी सुकुमारी क्या तपस्या के योग्य है? मैंने दीर्घ काल तक तप किया है, चाहो तो मेरा आधा या पूरा तप ले लो, किंतु तुम इतनी कठिन तपस्या मत करो। तुम चाहो तो त्रिभुवन के स्वामी भगवान विष्णु भी। किंतु पार्वती ने ऐसी उपेक्षा का भाव दिखाया कि ब्रह्मचारी दो क्षण को रुक गया। फिर बोला, योग्य वर में तीन गुण देखे जाते हैं, सौंदर्य, कुलीनता और संपत्ति। इन तीनों में से शिव के पास एक भी नहीं है। नीलकंठ, त्रिलोचन, जटाधारी, विभूति पोते, सांप लपेटे शिव से तुम्हें कहीं सौंदर्य दिखता है? उनकी संपत्ति का तो कहना ही क्या, नगन रहते हैं। बहुत हुआ तो चम, चरम चमड़ा लपेट लिया, नहीं कोई नहीं जानता कि उनकी उत्पत्ति कैसे हुई। ब्रह्मचारी पता नहीं क्या क्या कहता रहा, किंतु अपने आराध्य की निंदा पार्वती को अच्छी नहीं लगी। अतः वे अन्यंत्र जाने को उठ खड़ी हुई। तब शिव उनकी निष्ठा देखकर ब्रह्मचारी रूप त्याग प्रकट हुए और उनसे विवाह किया। जहां दृढ़ लगन, कष्ट सहन करने का साहस और अटूट आत्मविश्वास हो, वहां लक्ष्य की प्राप्ति अवश्य होती है। माता पार्वती जी ने भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए जो कठिन तप किया, उसी बल तप के बल पर उन्होंने भगवान शिव को पति के रूप में प्राप्त किया था। पार्वती अपने तप को पूर्ण होते देख घर लौट आई और अपने माता पिता से सारा वृतांत कह सुनाया।
अपनी दुलारी पुत्री की कठोर तपस्या को फलीभूत होता देखकर माता पिता के आनंद का ठिकाना नहीं रहा। उधर शंकर जी ने सप्तऋषियों को विवाह का प्रस्ताव लेकर हिमालय के घर भेजा और इस प्रकार विवाह की शुभ तिथि निश्चित हुई। सप्तऋषियों द्वारा विवाह की तिथि निश्चित किए जाने के बाद भगवान शंकर जी ने नारद जी द्वारा सारे देवताओं को विवाह में सम्मिलित होने के लिए आदरपूर्वक निमंत्रण और अपने गणों को बारात की तैयारी करने का आदेश दिया। उनका इस आदेश से अत्यंत प्रसन्न होकर गणेश्वर, शंख, कर्ण, केकराक्ष, विकृत, दुदुम्ब, कपाल, कुडुंग, काक, पादौर, मधुबिंग, प्रथम, वीरभद्र आदि गणों के अध्यक्ष अपने अपने गणों को साथ लेकर चल पड़े। नंदी, क्षेत्रपाल, भैरव आदि गणराज भी कोटि कोटि गणों के साथ निकल पड़े। ये सभी तीन नेत्रों वाले थे। सबके मस्तक पर चंद्रमा और गले में नील चिन्ह थे। सभी ने रुद्राक्ष के आभूषण पहन रखे थे। सभी के शरीर पर उत्तम भस्म पुती हुई थी। इन गुणों के साथ शंकर जी के भूतों, प्रेतों, पिशाचों की सेना भी आकर सम्मिलित हो गई। इनमें डाकनी, शाकनियाँ या यातु, धान, बेताल, ब्रह्म, राक्षस आदि भी शामिल थे। इन सभी के रंग, रूप, आकार, प्रकार, चेष्टाएं, वेशभूषा, हाव भाव आदि सब कुछ अत्यंत विचित्र थे। किसी के मुख ही नहीं था और किसी के बहुत से मुख थे। कोई बिना हाथ पैर के था तो कोई बहुत से हाथ पैर वाला था। किसी की बहुत सी आंखें थी, किसी के पास एक भी आंख नहीं थी। किसी का मुख गधे की तरह था, किसी का मुख सियार की तरह था, किसी का कुत्ते की तरह था। उन सबने अपने अपने अंगों में ताज़ा खून लगा रखा था। कोई अत्यंत पवित्र और कोई अत्यंत विभत्स और तथा अपवित्र गणवेश धारण किए हुए था। उनके आभूषण बड़े ही डरावने, उनके हाथों में नर कपाल ले रखा था। वे सब के सब अपनी तरंग में मस्त होकर नाचते गाते और मौज उड़ाते हुए महादेव जी शंकर के चारों ओर एकत्रित हो गए। चंडी देवी बड़ी प्रसन्नता के साथ उत्सव मनाती हुई भगवान रुद्रदेव की बहन बनकर वहां आ पहुंची। उन्होंने सांपों के आभूषण पहन रखे थे। वे प्रेत पर बैठकर अपने मस्तक पर सोने का कलश धारण किए हुई थी। धीरे धीरे वहां सभी देवता भी एकत्रित हो गए। उस देवमंडली के बीच में भगवान श्री विष्णु गरुड़ पर विराजमान थे। परम प्रीता ब्रह्मा जी भी उनके पास में मूर्तिमान वेदों, शास्त्रों, पुराणों, आगामों, सनकादिक महासिद्धों, प्रजापतियों, पुत्रों तथा कई परिजनों के साथ उपस्थित थे। देवराज इंद्र भी कई आभूषण पहनकर अपने ऐरावत गज पर बैठकर वहां पहुंचे। सभी प्रमुख ऋषि भी वहां आ गए थे। तुम्बरु, नारद, हाहा और हुहू आदि श्रेष्ठ गंधर्व तथा किन्नर भी शिवजी की बारात की शोभा बढ़ाने के लिए वहां पहुंच गए थे। इनके साथ ही सभी जगत माताएं, देवकन्याएं, देवियां तथा पवित्र देवगणाएं भी वहां आ गई थी। इन सभी के वहां से वहां मिलने के बाद भगवान शंकर जी अपने स्फटिक जैसे उज्जवल सुंदर वृषभ पर सवार हुए। दूल्हे के वेश में शिवजी की शोभा निराली ही चटक रही थी। इस दिव्य और विचित्र बारात के प्रस्थान के समय डमरों की डम डम, शंखों के गंभीर नाद, ऋषि महर्षियों के उच्चारण, यक्षों, किन्नरों, गंधर्वों के रसस गायन और देवगनाओं के मनमोहक नृत्य और मंगल गीतों की गूंज से तीनों लोक परिव्यक्त हो उठे। उधर हिमालय ने विवाह के लिए बड़ी धूमधाम से तैयारी की और शुभ लगन में शिवजी की बारात हिमालय के द्वार पर आ लगी। पहले तो शिवजी का विकट रूप तथा उनकी भूत प्रेतों की सेना को देखकर मैना बहुत डर गई और उन्होंने अपनी कन्या का पानी ग्रहण कराने में आनाकानी करने लगी। पीछे से जब उन्होंने शंकर जी को करोड़ों कामदेवों को लज्जाने वाला सोलह वर्ष की अवस्था का परम लावण्य रूप देखा तो वे देह गेह की सुधि भूल गई और शंकर जी पर अपनी कन्या के साथ ही ही साथ अपनी आत्मा को भी निछावर कर दिया। हर गौरी का विवाह आनंदपूर्वक संपन्न हुआ। हिमाचल ने कन्यादान किया। विष्णु भगवान तथा अन्य देवगण और देव रमणियों ने नाना प्रकार के उपहार भेंट किए। ब्रह्म जी ने वेदोक्त रीति से विवाह करवाया। सब लोग अमित उत्साह से भरे अपने अपने स्थानों को लौट गए। बोलो भगवान शिव शंकर की जय। मित्रों, भगवान शिव की जो विवाह था हमने उसका यहाँ पर अपनी अल्प बुद्धि से वर्णन किया है। मित्रों, इसमें यदि कोई त्रुटि रही हो तो उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। राधे राधे मित्रों, जय श्री श्याम।